नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ITI 360 degrees में। रेलवे रिक्रूटमेंट की तरफ से असिस्टेंट loco pilot की वैकेंसी आई है। काफ़ी निराशाजनक है कि काफ़ी कम जो है वो वैकेंसी आई है, छप्पन सौ छियानवे वैकेंसी आई है, जिसको और ज़्यादा आना चाहिए था, पर कोई बात नहीं, इसके लिए अलग प्रोसेस चल रहा है। आप लोग जो है ट्वीट करिए और बहुत सारी चीज़ें हैं जो करिए तो ये वैकेंसी जो है में भी बढ़ सकती है। आज हम बात करेंगे आईटीआई के उन छात्रों के लिए। बहुत सारे छात्र कमेंट कर रहे थे कि सर मेरी ट्रेड एलिजिबल है कि मेरी ट्रेड एलिजिबल नहीं है। तो आज हम बताएंगे आपको कि आईटीआई के सिर्फ पंद्रह ट्रेड को ही एलिजिबल किया है loco pilot के लिए। हमेशा से पहले भी इतनी ट्रेड रही हैं। फिलहाल बच्चों के मन में कन्फ्यूजन बहुत रहता है कि वो कौन सी पंद्रह ट्रेड है। तो मैं आज आपको पंद्रह ट्रेड के बारे में बताऊंगा जो आईटीआई के छात्र उन पंद्रह ट्रेड के होंगे तभी वो एलिजिबल होंगे loco pilot का फॉर्म भरने के लिए। एक क्वेश्चन और भी बच्चे कर रहे हैं जो बहुत अनजान क्वेश्चन है, मतलब वो ये बोल रहे हैं कि मैं सेकेंड ईयर में हूँ या फिर मैं अपीयर में हूँ या मैं फेल हूँ तो मैं फॉर्म भर सकता हूँ क्या loco pilot का? तो इसका आंसर है नहीं। आपकी आईटीआई कंप्लीट होनी चाहिए और कोई भी बैक, अगर आपकी बैक है तो आपकी आईटीआई कंप्लीट नहीं मानी जाती है। आपकी आईटीआई कंप्लीट होनी चाहिए, कंप्लीट पास होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल हैं आईटीआई loco pilot का फॉर्म भरने के लिए। और उसमें भी सिर्फ पंद्रह ट्रेड के छात्र ही एलिजिबल हैं, सारी ट्रेड के छात्र इसमें एलिजिबल नहीं हैं। तो आज मैं उन पंद्रह के नाम बताऊंगा। उससे पहले आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि loco pilot रेलवे से संबंधित मैं आप लोगों को लगातार खबरें देता रहूँगा और साथ में आप लोगों को अपडेट भी बताऊँगा और क्या सिलेबस रहने वाला है, कैसे कैसे इसका प्रोसेस होता है, क्या पेपर होता है, उसका भी वीडियो अलग से बना दूँगा, क्योंकि वो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। फिलहाल आज ये समझ लीजिए कि कौन कौन सी ट्रेड एलिजिबल है। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको ट्रेड के नाम बता देता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं असिस्टेंट loco pilot है और यहाँ पर देख सकते हैं मिनिमम क्वालिफिकेशन है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इनमें ट्रेड के नाम लिखे हुए हैं। सबसे पहली बात करें तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले फिटर है, इलेक्ट्रीशियन के बच्चे एलिजिबल हैं, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के एलिजिबल हैं, व्हील राइट और मेंटेनेंस मैकेनिक के बच्चे एलिजिबल हैं और मैकेनिक रेडियो एंड टीवी के एलिजिबल हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के बच्चे एलिजिबल हैं, मैकेनिक मोटर व्हीकल के एलिजिबल हैं, wireman, tractor mechanic, armature and coil winder और मैकेनिक डीजल, हीट इंजन और टर्नर, मशीनिस्ट और आरएसी के बच्चे। ये टोटल पंद्रह ट्रेड है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और थोड़ा सा जूम कर देता हूं ताकि आप अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट ले सकें। तो ये जो पंद्रह ट्रेड हैं ये एलिजिबल हैं। तो इन ट्रेड के अलावा कोई छात्र है तो वो इसमें एलिजिबल नहीं है loco pilot का फॉर्म भरने के लिए। और साथ में साथ में यहाँ पर आप लोगों को और चीज़ बता दे रहा हूँ, डिप्लोमा का बता देता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि अगर कोई डिप्लोमा है तो डिप्लोमा के लिए ये क्राइटेरिया है, ये डिप्लोमा होना चाहिए। अगर कोई डिग्री है तो डिग्री में भी अगर वो डिग्री इन मैकेनिकल होगा, इलेक्ट्रिकल होगा, इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया या फिर ऑटोमोबाइल में डिग्री है मतलब बीटेक है तो वो भी इसमें एलिजिबल है।
तो डिप्लोमा और बीटेक की ब्रांचेस सेम है। बाकी आईटीआई का मैंने आपको स्क्रीनशॉट दिलवाई दिया है, वो आप रख लीजिए, वही बच्चे इसमें एलिजिबल हैं। I think अब आईटीआई में कौन से छात्र एलिजिबल हैं, कौन से नहीं एलिजिबल हैं, ये आपको कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा। साथ में आपको बताऊंगा कि आपका सिलेबस क्या रहने वाला है। loco pilot का बहुत टिपिकल सिलेबस है, बहुत ज़्यादा इसमें आप लोगों को जानकारी होना ज़रूरी है। तो कमेंट करिए कि आई कितने पेपर होंगे, कैसे कैसे सिलेबस होगा, वो सारी चीज़ें बताइए, तो वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर ऑल पर प्रेस कर लीजिए। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।